हेलो, नमस्कार, आदाब, कैसे हैं आप? Bhavana good feel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और मैं अभी आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही आसान तरीके से बनने वाली namkeen. अक्सर क्या होता है कि हम अपने घरों में boondi का रायता बनाने के लिए boondi का पैकेट मंगवाते हैं ना, तो बच्चे उस boondi के पैकेट को इतना पसंद करते हैं कि boondi का रायता बनने से पहले ही boondi को चटकर जाते हैं। तो मैंने बस उसी का सोल्यूशन ढूँढने के लिए के पर्पज़ से ये namkeen बनाई है और बच्चे इस namkeen को इतना ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा। तो इस namkeen को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कटोरी, मैंने यहाँ पर besan लिया है। besan को आप छान के लीजिए, इसमें कोई भी गुठली नहीं होनी चाहिए। तो मैंने चौथाई चम्मच इसमें कलर के लिए डाली है हल्दी और चौथाई चम्मच डाला है मैंने इसमें नमक। तो हल्दी और नमक डाल के हमने इस besan का घोल बनाना है। तो मैंने थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका हम एक पतला घोल बनाएंगे। तो हम सबसे पहले इसकी बनाएंगे boondi, क्योंकि boondi बच्चे इतनी पसंद करते हैं कि घर में हम रायता बनाने के लिए boondi का पैकेट लाते हैं तो बच्चे boondi का रायता खाने से ज़्यादा boondi खाना पसंद करते हैं। तो मैं क्या कर रही हूँ, अब इसका मैं सबसे पहले besan का घोल बना रही हूँ। तो besan को आप छान लीजिए। छानने से ये होता है कि इसमें जो भी गांठें होती हैं, गुठलियाँ होती हैं, वो बहुत ही जल्दी निकल जाती हैं और बे, besan का जो घोल है बनाने में आसानी रहती है। तो क्या करना है, इसे पाँच से छः मिनट के लिए लगातार हम इसका इसे लगातार फेंटेंगे ताकि इसकी जो boondi है बढ़िया आए, एकदम क्रिस्पी आए। तो आप देख सकते हो एक एकदम मैंने इसका पतला घोल बना लिया है, इसका गाढ़ा घोल नहीं बनाना है। आप देख सकते हो बिल्कुल एकदम पतला ये घोल इसका मैंने बना लिया है। और इसको क्या करना है, मैंने छः से सात मिनट के लिए अच्छे से फेंट लिया है। तो घोल बन के बिल्कुल बढ़िया से रेडी है। और साथ ही मैंने इसमें लिए हैं कुछ मसाले भी लिए हैं। तो मैंने इसको छः से सात मिनट के लिए अच्छे से फेंट लिया है। बिल्कुल पतला घोल बनाया है, गाढ़ा बिल्कुल भी नहीं बनाना है। इसके बाद में मैंने लिए हैं एक कटोरी ली है कच्ची मूँगफली और एक कटोरी ली है मैंने मखाने। आप चाहे तो इसकी जगह कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हो, काजू, बादाम, पिस्ता, जो भी आपको पसंद हो, किशमिश भी ले सकते हो। साथ ही कुछ सूखे मसाले लिए हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, हम चलते हैं अब गैस की तरफ और तलना भूनना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने आ, मखाने लिए हैं और कच्ची मूँगफलियाँ ली हैं। तो मैंने गैस का आ, गैस चालू कर लिया, कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में डाल दिया है मैंने कुकिंग ऑयल डाल दिया है। तो ऑयल जब तक गर्म हो रहा है तब तक मैं इसको थोड़ा सा और फेंट लेती हूँ, जिससे कि boondi बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो मैं इसको लगातार फेंट रही हूँ। तो बिल्कुल एकदम फ्लफ़ी और एकदम ये पतला मैंने कर लिया है। आपको दिखाऊंगी एक बार इसको, बिल्कुल इसको पतला करना है। अगर आपने गाढ़ा कर लिया तो आपकी जो boondi है लंबी बनेगी और अच्छी नहीं बनेगी। तो बस आपको देख सकते हो बिल्कुल पतला घोल मैंने इसका बनाया है। तो इस कड़छी की हेल्प से मैं इसकी boondi बनाऊंगी। तो बिल्कुल स्मोक आने तक आपको जो तेल है उसको गर्म कर लेना है, बिल्कुल गर्म करना है, तभी इसकी boondi फटाफट से बनेगी। तो आप देख सकते हो इसमें स्मोक आना स्टार्ट हो गया है ऑयल के अंदर। अब क्या करना है, हम इसकी boondi बनाएंगे। तो जो घोल मैंने बनाया है उस कड़छी के ऊपर हम डालेंगे। तो इस तरह से मैं इसे डाल रही हूँ। तो थोड़ा ही डालना है, ज़्यादा नहीं डालना कि जो जो घोल है वो कड़छी से बाहर नहीं निकलना चाहिए। तो बस हमें बिल्कुल ही उसे टैप नहीं करना है, बिल्कुल इसे झटकना नहीं है, बस इतना इतना ऐसे पतला करना है इस घोल को कि बस इस तरह से आसानी से अपने आप ही खुद इसकी boondi टपक जाए। इसको बिल्कुल भी झाड़ना नहीं है कढ़ाई से, आपका और मैंने इसको झाड़ लिया है। इसके बाद में आप देख सकते हो बूंदी बहुत बढ़िया बनी है, एकदम क्रिस्पी बनी है। इसको गोल्डन होने तक हम इसे फ्राई करेंगे, क्योंकि हम इसकी namkeen बना रहे हैं तो इसके लिए हमें इसको गोल्डन फ्राई करना पड़ेगा, एकदम क्रिस्पी इसको हम फ्राई करेंगे। क्योंकि जो बूंदी हम बनाते हैं उसको थोड़ा हम सॉफ्ट रखते हैं, लेकिन हम इसकी namkeen बनाएंगे तो इसकी namkeen बनाने के लिए आप देख सकते हो मैंने इसको एकदम क्रिस्पी गोल्डन कर लिया है। और इसी तरह से आपको इसको फ्राई करना है। तो आप, मैंने ये चाय की छलनी ली है, इससे बहुत ही बढ़िया अच्छे से निकल जाती हैं, क्योंकि ये बूंदी छोटी होती है तो कड़छी से निकल जाती है। तो मैंने इसके चाय की छलनी का इसमें यूज़ किया है। तो इस, इस तरह से इसी प्रोसेस से सारी बूंदी बना के हम रेडी करेंगे। तो आप देख सकते हो गैस का जो फ्लेम है बिल्कुल हाई रखना है, क्योंकि बूंदी तोड़ते टाइम बिल्कुल गैस का जो जो तेल है बिल्कुल एकदम हीट होना चाहिए। तो आप देख सकते हो मैंने बिल्कुल भी इसे टैप नहीं कर रही हूँ, बिल्कुल इसे छटक नहीं हूँ कड़छली को, बिल्कुल ऐसे आसान तरीके से नॉर्मली इसमें बूंदी टपक रही है, बस इतना ही इसे पतला करना है घोल को। और आप देख सकते हो बिल्कुल क्रिस्पी हो गई है ये बूंदी, तो बिल्कुल करारी बनेगी namkeen जो है, बिल्कुल बहुत बढ़िया बनेगी namkeen. आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही बढ़िया ये namkeen लगती है, बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं इस namkeen को खाकर। तो आप देख सकते हो बिल्कुल जो बूंदी है एकदम कुरकुरी करारी क्रिस्पी मैंने सेकी है। तो सारी बूंदी को इसी प्रोसेस से सेक के हम रेडी करेंगे। तो इस तरह से मैंने सारी बूंदी को मैंने झाड़ लिया है। और इसके बाद में हमें क्या करना है, जो मैंने कच्ची मूंगफली ली थी हम उसे भी करेंगे। पहले ये सारी जो बेसन है, जो भी मैंने घोल बनाया है उसकी हम बूंदी रेडी कर लेते हैं। और इस रेसिपी को आप ट्राई कीजिए। और इस वीडियो को देखने के बाद में आपको क्या लग रहा है, तो आपको ये namkeen आपने बनाई है तो आपकी namkeen कैसी बनी है मुझे ज़रूर से बताइएगा। तो सारी बूंदी मैंने झाड़ के रेडी कर ली। इसके बाद में इसी कड़छली के अंदर मैं डालूँगी इस कच्ची मूँगफली को। और आप देख सकते हो जो मूँगफली होती है, कच्ची मूँगफली है वो होती है, उसमें भी अपना एक ऑयल होता है मूँगफली के अंदर। और इसका ऑयल बिल्कुल आपको साफ दिखाई दे रहा होगा, इसमें मूँगफली का ऑयल भी निकलने लगा है ऑयल के अंदर। बस क्या करना है, इस तरह से ऊपर नीचे करते हुए बिल्कुल क्रिस्पी होने तक हमें इस मूँगफली को भूनना है। और इस तरह से चम्मच से ऊपर नीचे करते हुए एकदम हल्का गोल्डन इसको भून के हमें रेडी कर लेना है। तो आप देख सकते हो बिल्कुल जो मूँगफली है वो बिल्कुल चटक गई है, क्रैक हो गई है। और बिल्कुल इस तरह से हमें बनाना है इसे। और क्योंकि ये कच्ची मूँगफली है, कच्ची मूँगफली को धीरे धीरे सेकना है, एकदम हाई फ्लेम पर नहीं सेकना है। तो मैंने मीडियम गैस पर इसको करीब चार से पाँच मिनट के लिए इसको मैंने फ्राई कर लिया है। इसके बाद में जो मखाने लिए थे, मखाने को भी हमें अच्छे से फ्राई करना है। तो चम्मच से ऊपर नीचे करते हुए हम इसे भी हल्का गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। और बहुत ही आसान तरीके से ये मूँगफली अगर आप इसे डायरेक्ट ऑयल में डाल देंगे तो आपको इसे फ्राई करने में थोड़ी दिक्कत आएगी। तो इसीलिए आप जो इस तरह की जो छलनी होती है उसी में आप इसे करें ताकि इसको लेने में आपको आसानी रहेगी। तो आप देख सकते हो इसका भी हल्का गोल्डन कलर आ चुका है मखाने का। तो मखाने भी सिक के रेडी हो गए हैं। तो इसे कर लेते हैं एक।
बाउल में निकाल लिया है मैंने namkeen को। पहले मैंने इसमें boondi डाली है। boondi डालने के बाद में डालते हैं इसमें मखाने मैंने डाल लिए है। मखाने डालने के बाद में मूँगफली डाल ली है। जो भी मैंने फ्राई किया है सब डाल लिया है। आप चाहे तो और और भी जो आपके मनपसंद जो ड्राई फ्रूट्स हैं आप उसे भी ले सकते हो। अब इसमें मैंने बिल्कुल चौथाई चम्मच लिया है इसमें नमक, जो कि चौथाई चम्मच मैंने बेसन के घोल में डाला था, तो बस चौथाई चम्मच मैंने नमक लिया है, नमक इसमें डाल दिया है। तो नमक इसमें आप काला लेंगे, ब्लैक सॉल्ट लेंगे। इसके बाद में मैंने ये चौथाई चम्मच ही लिया है शुगर पाउडर, बूरा लिया है। उसके बाद में मैंने लिया है ये आमचूर पाउडर लिया है खट्टा मीठा फ्लेवर देने के लिए। और इसके बाद में लिया है मैंने ये चौथाई चम्मच ही लिया है भुना हुआ ज़ीरा, रोस्टेड क्यूमिन पाउडर। और इसके बाद में ली है मैंने आधा चम्मच ली है मैंने इसमें कसूरी देगी मिर्च ली है मैंने, देगी मिर्च सॉरी, तो देगी मिर्च जिससे कि तीखापन कम होता है और इसमें जो बच्चे खाएंगे तो उसमें कलर तो परफेक्ट आएगा लेकिन इसमें तीखापन कम रहेगा। तो अच्छे से इस namkeen को मिक्स कर लेते हैं। बहुत ही चटपटी करारी namkeen बनी है। आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए, मुझे कमेंट कीजिए, मुझे रहेगा आपके कमेंट का बेसब्री से इंतज़ार। तो बिल्कुल अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए, बिल्कुल चटपटी करारी namkeen बनके रेडी है। और अब जब आप इसे अपने हाथों से बनाएंगे, अपने बच्चों को खिलाएंगे, घर में फैमिली मेम्बर्स को खिलाएंगे, तो उनको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है ये namkeen. आप देख सकते हो, आप इसकी आवाज़ सुन सकते हो, बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही करारी इसकी आवाज़ आपको आ रही होगी। तो बस क्या करना है आपको, एयर टाइट डब्बे में बंद करके इसे आप इसे रख दीजिए। जब भी मन करे सिर्फ आप इसे खाइए। आपको इसे खुले बर्तन में नहीं रखना है, बस इतना आपको ध्यान रखना है। सूखे ड्राई कंटेनर में ही आपको इसे स्टोर करना है। तो पूरे महीने भर तक आप इसे स्टोर कर सकते हो, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो आप इस namkeen को ट्राई कीजिए, मुझे कमेंट कीजिए, मुझे रहेगा आपके कमेंट का बेसब्री से इंतज़ार। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप रखिए अपना ख्याल। Bye bye, see you, take care. इस namkeen को ट्राई कीजिए और मेरा ये दावा है कि आप इस namkeen को एक बार बना लेंगे तो सच मानिए आपको इतनी ज़्यादा ही पसंद आने वाली है। ये बहुत ही आसान तरीके से बन भी जाती है। तो मैं इसे इसी स्टील का एक डब्बा है, इसी के अंदर मैं इसे स्टोर करूँगी। आप चाहे तो आप इसे किसी प्लास्टिक के सूखे डब्बे में स्टोर कर सकते हो। तो जब मैंने ये namkeen बनाई थी, सच मानिए तो बच्चे एक एक दो दो कटोरी से खा गए थे बनाते बनाते ही। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।